नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका pathshala में। दोस्तों आज हम आप लोग को find roots of complex number, जिसको हिंदी में बोलते हैं मिश्र संख्या का वर्गमूल। तो ये हमारे स्टूडेंट बहुत ही कम स्टूडेंट जानते हैं कि मिश्र संख्या का भी वर्गमूल होता है। हाँ जी होता है, ठीक है। तो कुछ स्टूडेंट पढ़े भी होंगे और कुछ स्टूडेंट नहीं भी पढ़े होंगे और कुछ स्टूडेंट जानते भी नहीं होंगे, ओके। लेकिन मैं आप लोग को आज मिश्र संख्या का वर्गमूल यानी रूट्स ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर बताएंगे कि कैसे हम कॉम्प्लेक्स नंबर का भी रूट्स निकाल सकते हैं, कैसे हम मिश्र संख्या का वर्गमूल निकाल सकते हैं। तो दोनों मीडियम का स्टूडेंट देखिएगा, क्योंकि हमारे NDA, Airforce और नेवी में इस तरह का क्वेश्चन किए जाते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर का वर्गमूल निकालना, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर का रूट्स कैसे निकालें, Airforce, नेवी और NDA में अक्सर पूछे जाते हैं, ओके। और क्लास इलेवेंथ का ही सिलेबस है, ओके। तो क्लास इलेवेंथ में ही पढ़ना है। तो चलिए हम सीखते हैं, एक क्वेश्चन ले लेते हैं, आप लोगों को पहले समझाएंगे, एक अच्छे से क्वेश्चन समझाएंगे, ठीक है ना, बारीकी से समझाएंगे ताकि हम एक क्वेश्चन समझा दें और बाकी सारे क्वेश्चन आप लोग कर सके, और कुछ लास्ट में हम क्वेश्चन भी देंगे आप लोग को प्रैक्टिस के लिए। तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा, अच्छे से देखिएगा, सारे चीज़ धीरे-धीरे करके अच्छे से समझाएंगे ता-, ताकि हमारे हर एक एक स्टूडेंट को अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए इसका क्या करना है, वर्गमूल निकालना है, रूट्स निकालना है। सेवन प्लस चौबीस, सेवन प्लस ट्वेंटी फोर आई का। तो कैसे निकालते हैं ध्यान से देखिएगा। देखिए सबसे पहले जो दिया रहता है उसको हम मान लेंगे, क्या मानेंगे, माना रूट सेवन प्लस चौबीस आई को ए प्लस आई बी मान लीजिए। अब ए प्लस आई बी क्यों माने हैं, क्योंकि कॉम्प्लेक्स नंबर यानी मिश्र संख्या किसको बोलते हैं, ए प्लस आई बी को बोलते हैं। बोलते हैं नहीं बोलते हैं, बोलते हैं। भले यहाँ एक्स प्लस आई वाई हो जाए लेकिन उसको भी कॉम्प्लेक्स नंबर बोलेंगे, या ए प्लस आई बी बोले उसको भी कॉम्प्लेक्स नंबर बोलेंगे। ए बी चेंज करने से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पर आई होना चाहिए, ओके। तो हम क्या किए, इतना को ए प्लस आई बी मान लिए, कोई डाउट नहीं है। इसको हम समीकरण फर्स्ट मान लिए, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, दोनों तरफ इसको क्या करेंगे, वर्ग कर देंगे। तो कर दीजिए, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर यानी स्क्वायर कर दिए दोनों तरफ, ठीक ना, टेकिंग बोथ साइड स्क्वायर। अब क्या करेंगे, तो कर दीजिए रूट सेवन प्लस ट्वेंटी फोर आई का होल स्क्वायर और ए प्लस आई बी का होल स्क्वायर, दोनों तरफ वर्ग कर दिए, कोई डाउट नहीं यहाँ तक। अब चलिए, अब देखिए सेवन प्लस रूट चौबीस आई रूट में है, इसका स्क्वायर हो गया तो रूट क्या होगा, हट जाएगा। तो यहाँ से आ जाएगा सेवन प्लस चौबीस आई अब बराबर यहाँ से क्या आ जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर इसको तोड़ दीजिए। इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ए का स्क्वायर यानी ए का मान ए ही है, ए का स्क्वायर अब प्लस क्या होता है बी स्क्वायर यानी आई बी का होल स्क्वायर अब plus two A B, two का टू, ए का मान है ए और बी का मान है आई बी। ओके, अब चलिए अब क्या करेंगे, इसको ज्यों का त्यों सात प्लस चौबीस आई अब बराबर ए के दो बार करेंगे ए स्क्वायर अब प्लस आई बी स्क्वायर यानी आई का स्क्वायर हो जाएगा इंटू बी का स्क्वायर हो जाएगा। इसको करेंगे तो टू ए आई बी हो जाएगा, ये टू ए आई बी हो गया। ओके, अब देखिए अब हम क्या करेंगे, इसको ज्यों का त्यों चौबीस आई अब बराबर ए स्क्वायर, यहाँ पर आई स्क्वायर का मान क्या होता है, आप कॉम्प्लेक्स नंबर में पढ़े ना मिश्र संख्या में कि आई स्क्वायर का मान क्या होता है माइनस वन, तो plus minus one into B square और प्लस टू ए आई बी हो जाएगा सेवन प्लस चौबीस आई बराबर A square plus minus minus B square plus two A I B. ठीक है, देखिए इसका एक ट्रिक भी होता है, बहुत जल्द बन जाता है, लेकिन आप लोग पहले लॉन्ग मेथड सीखिए। अगला वीडियो में हम जरूर कोशिश करेंगे कि आप लोग को ट्रिक से बताएंगे। ओके, चलिए अब यहाँ से क्या हो जाएगा, अब हम क्या करेंगे कि रियल पार्ट यानी काल्पनिक भाग और वास्तविक भाग पढ़े हैं ना, रियल पार्ट यानी वास्तविक भाग। रियल पार्ट किसको बोलते हैं, जिसमें आई नहीं लगा हो, इसमें आई नहीं लगा है, इसमें आई नहीं लगा है, ये क्या हो गया आरपी हो गया, रियल पार्ट हो गया। और आई वाला क्या बोलते हैं, इमेजिनरी पार्ट यानी काल्पनिक भाग, जिसमें आई लगा है उसको क्या बोल देंगे, काल्पनिक भाग यानी आईपी बोल देंगे। तो चलिए अलग अलग इसको लिख लेंगे, तो क्या हो जाएगा, यहाँ से दोनों तरफ लिख देंगे, यहाँ पर लिख लेंगे तो अच्छा रहेगा कि दोनों तरफ, दोनों तरफ से वास्तविक यानी रियल पार्ट, ठीक है, वास्तविक भाग एवं काल्पनिक, काल्पनिक मतलब इमेजिनरी पार्ट, काल्पनिक भाग के बराबर करने पर, बराबर करने पर यानी इक्वल कर रहे हैं। ठीक है, तो देखिए ये है वास्तविक, ये है वास्तविक यानी आर पी आर पी एक तरफ कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा A square minus B square बराबर क्या हो जाएगा सात। इसको समीकरण सेकेंड डाल दीजिए, इक्वेशन सेकेंड हो गया, और इसको बराबर कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, ये बराबर करेंगे टू ए आई बी अब बराबर है चौबीस आई, तो दोनों तरफ आई आई है तो आई आई क्या हो जाएगा, कट जाएगा, यानी बच जाएगा आपका टू ए बी बराबर चौबीस। इसको समीकरण थर्ड दे दीजिए। यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं है। अब देखिए क्या करेंगे, बिल्कुल सिंपल है, जो आप लोग पहले पढ़े हैं अलजेब्रा में यानी बीजगणित पढ़े हैं ना, जस्ट उसी तरह सिर्फ इसको हल करते चल जाना है, कुछ नहीं है, बहुत ईजी है। अब देखिए यहाँ तक आने के बाद एक फार्मूला यहाँ लगता है, उस फार्मूला को आप लोग को हमेशा हार्ट में बैठा लीजिए, याद रखना होगा जब आपको वर्गमूल निकालने की बात आएगी। तो देखिए क्या होता है सूत्र यानी फार्मूला, कि ए स्क्वायर, ठीक है ना, ए स्क्वायर, इसको याद रख लीजिएगा, A square plus B square और इसका होल स्क्वायर क्या होता है, A square minus B square का स्क्वायर और माइनस टू ए बी का स्क्वायर, ये फार्मूला होता है और इसी फार्मूला पर ए बन जाता है। तो ये फार्मूला का याद रखिएगा कि A square plus B square का होल स्क्वायर रहे तो A square minus B square का whole square minus two A B का होल स्क्वायर होता है। तो इस पर बैठाइए तो क्या हो जाएगा यहाँ से A square plus B square का होल स्क्वायर बराबर A square minus B square का मान क्या दिया है, ऊपर देखिए सात दिया है, तो यहाँ पर लिख लेंगे सात का whole square minus two A B, two A B का मान क्या दिया है चौबीस, तो चौबीस का होल स्क्वायर हो गया। ओके, अब देखिए क्या कर लेंगे, अब ध्यान दीजिएगा, और यहाँ पर माइनस नहीं प्लस होता है, सॉरी यहाँ माइनस नहीं फार्मूला में प्लस होता है। अब हो जाएगा यहाँ से A square plus B square का होल स्क्वायर बराबर सात सात उनचास और चौबीस के दो बार पहाड़ा पढ़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस का दो बार टेबल, चौबीस इंटू चौबीस हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर। तो यहाँ से आ जाएगा A square plus B square का होल स्क्वायर बराबर दो सौ पाँच सौ छिहत्तर और पाँच सौ छिहत्तर और उनचास को जोड़ेंगे तो हो जाएगा छः सौ पच्चीस। अब यहाँ देखिए स्क्वायर है, इधर आएगा तो रूट लग जाएगा, तो हो जाएगा A square plus B square बराबर रूट अंदर छः सौ पच्चीस। तो अब देखिए इतना आ गया, तो यहाँ से हो जाएगा A square plus B square बराबर रूट छः सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है, रूट यानी पच्चीस होता है। इसको समीकरण फोर मान लो। ओके, अब देखो यहाँ तक तो सबको समझ में आया है। अब क्या करेंगे, ये समीकरण जो फोर है ना और समीकरण थर्ड है, दोनों देखो A square minus B square बराबर सेवन है और यहाँ पर A square plus B square पच्चीस है। अब इन दोनों को जोड़ देंगे तो ए बी का मान आ जाएगा। चलिए इसको दोनों को जोड़ते हैं, तो क्या होगा, समीकरण सेकेंड अब प्लस फोर। ओके, तो क्या हो जाएगा, सेकेंड है A square minus B square बराबर आपका दिया है सात और फोर है, A square plus B square बराबर पच्चीस। दोनों को जोड़िए तो plus minus cancel, A square A square हो जाएगा टू ए स्क्वायर अब बराबर पच्चीस और सात कितना हो जाएगा बत्तीस। तब यहाँ से क्या हो जाएगा, ये टू गुना कर रहा है ना, इधर आएगा तो भाग कर देगा, ए स्क्वायर बराबर बत्तीस बाटा दो, कटा दो आ जाएगा सोलह, यानी ए स्क्वायर बराबर आ गया सोलह। ए स्क्वायर इधर आएगा तो रूट लग जाएगा, ए बराबर हो जाएगा रूट सोलह, सोलह का वर्गमूल क्या होता है चार। ओके, अब ए का मान आ गया चार। अब क्या करेंगे, ए का मान यानी ए का मान रख देंगे समीकरण थर्ड में, तो लिखेंगे समीकरण थर्ड में ए का मान देने पर, यानी पुट द वैल्यू ऑफ समीक इक्वेशन थर्ड, ए का मान देने पर कर दीजिए। क्या होता है आपका थर्ड इक्वेशन क्या है, ध्यान दीजिए यहाँ पर थर्ड इक्वेशन आपका आया है टू ए बी बराबर चौबीस। लिखिए टू ए बी बराबर क्या दिया है, चौबीस। ए का मान क्या है, टू का टू, ए का मान क्या है चार ना, तो चार रख दीजिए, इंटू बी बराबर चौबीस। अब देखिए चार दूना आठ, बी अब बराबर चौबीस, यानी बी बराबर ए गुना करे इधर आएगा तो भाग कर देगा चौबीस बाटा आठ, कटा दीजिए तीन बार में, यानी बी बराबर आ गया तीन। अब क्या करेंगे, ए और बी का मान, ए और बी का मान समीकरण फर्स्ट में देने पर, ठीक है। समीकरण फर्स्ट आपका क्या है, ध्यान दीजिएगा, समीकरण फर्स्ट है आपका, आपका फर्स्ट है, देखिए समीकरण फर्स्ट यही था ना, फर्स्ट यही था, तो रख दीजिए, तो रूट सेवन प्लस चौबीस आई बराबर क्या था, ए प्लस आई बी। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, ए का मान भर देंगे क्या है चार, और प्लस बी का मान है आई थ्री, यानी इतना हो जाएगा। ओके, और साथ में एक बात और ख्याल रखिएगा कि प्लस और माइनस दोनों आएगा, क्योंकि रूट से निकलता है तो उसका आंसर प्लस और माइनस दोनों में आता है। ओके, तो यही आपका वर्गमूल हो जाएगा, यही आपका रूट हो जाएगा। आई होप कि आप लोग को समझ में आया होगा। ओके, और देखिए, और आपके लिए देते हैं क्वेश्चन कुछ, आप लोग प्रैक्टिस जरूर करना। सेकेंड क्वेश्चन आपके लिए देते हैं कि सेवन माइनस चौबीस आई का आप लोग सॉल्व करना। थर्ड दे रहे हैं कि थर्ड है कि एट माइनस फिफ्टीन आई का बनाना, ठीक है। और फोर दे रहे हैं, आप लोग प्रैक्टिस जरूर करना। एक माइनस का दे देते हैं कि माइनस पाँच प्लस बारह आई। तो तीन क्वेश्चन आप लोग प्रैक्टिस कर लोगे तो समझो कि आप लोग का भी वर्गमूल बहुत अच्छे हो जाएंगे। और यदि कोई डाउट होते हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, ठीक है। और ऐसे ही कोई टॉपिक पढ़ना होगा जो आप लोग नहीं पढ़ पाते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना या मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज जरूर कर सकते हो। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight three eight three eight nine six one one nine पर। ओके, आपके लिए हमेशा हेल्प करने के लिए तैयार रहते हैं। जो भी टॉपिक पढ़ना होगा आप मेरे से बोलो, हम जरूर उसको पढ़ाने की कोशिश करेंगे। ओके, हमेशा आप लोग को हेल्प करने के लिए तैयार रहते हैं और हमेशा रहेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।